हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की, और कल ही हमने चर्चा की थी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो सकता है। आज ब्रेकआउट देने की कोशिश की, लेकिन आगे हम देखें कि पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर वो फॉलो बाइंग नहीं आ पाई। अब तक की बात करें, अभी साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का टाइम हुआ है। यहाँ पर जूम कर कर देखें और इस ट्रेंड लाइन को आप खुद देख सकते हैं, ट्रेंड लाइन के भी कितने मायने हो सकते हैं, कितना यूजफुल हो सकता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये जो ऊपर की ट्रेंड लाइन है, लोअर हाई की सिचुएशन बनी हुई है, क्यों ये उसके ऊपर नहीं जा पा रहा है। साथ साथ नीचे की ट्रेंड लाइन भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर सपोर्ट लिया, उसके बाद यहाँ पर सपोर्ट लिया, उसके बाद यहाँ पर सपोर्ट लिया, वो भी बिल्कुल यहाँ पर जो है मेक और ब्रेक लेवल के आसपास ऐसा लग रहा है। ट्रेंड लाइन एकदम से सिकुड़ गई है। तो या तो इसके अंदर जो है अब ब्रेकआउट या तो ब्रेकडाउन होने की संभावना हो सकती है। इसीलिए कल हमने चर्चा की थी कि ऐसा लग रहा है कि कुछ बड़ा हो सकता है। आज का भी हाई और लो देखेंगे तो अच्छा खासा इसके अंदर वॉल्यूम देखने को और वॉलेटिलिटी देखने को मिली है। और यहाँ पर यह कैंडल भी आप देख सकते हैं, ऊपर गया वापस से नीचे चला आया। और यहाँ पर आगे हम देखें उससे पहले अब यहाँ पर देख सकते हैं ये दो जो है हम डेली एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं। ये कल का वीडियो, ये, ये परसों का वीडियो है और ये कल का वीडियो। एनबीसीसी और आज़ाद इंजीनियरिंग। एनबीसीसी के अंदर अगर आप देखेंगे आज के दिन भी एक अच्छे, कल भी फाइव पाँच परसेंट का अपर सर्किट था, आज भी अपर सर्किट है। साथ साथ अगर आज़ाद इंजीनियरिंग की बात करें तो ये भी अच्छा खासा इसके अंदर भी आज इसने हाई तो जो है ग्यारह सौ रुपये के आसपास का बनाया, अभी भी छः परसेंट के आसपास की तेज़ी है। तो जो भी लोग नए हैं हमारे चैनल को ऐसी जानकारी के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें। डेली हम एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करते हैं, आज भी शाम को शॉर्ट वीडियोस अपलोड करेंगे। उसके अंदर हम ऐसे स्टॉक शेयर करते हैं जिसके अंदर एक आने वाले समय में तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो कुछ शेयर्स के अंदर जो है तुरंत तेज़ी आती है, कुछ के अंदर थोड़ी सी देर लगती है, कुछ के अंदर स्टॉप लॉस भी ट्रिगर होते हैं। आप ट्रेड ले या न ले वो आपकी मर्जी की बात है, लेकिन आप हमारे दूसरे लॉन्ग और शॉर्ट वीडियोस को देख सकते हैं, उसके अंदर आपको कुछ नया सीखने को मिल सकता है। तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और शेयर भी ज़रूर करें। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज के कारोबार की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह बजे के आसपास का अपडेट है। यहाँ पर अगर देखें तो ढाई लाख के आसपास की डिलीवरी उठी है एनएससी के ऊपर अभी, और ठीक ठाक डिलीवरी यहाँ पर अभी भी लग रही है। और पिछले काफ़ी दिनों से अगर आप देखेंगे तो अच्छी खासी डिलीवरी यहाँ पर उठ रही है। जैसे कि यहाँ पर देखें परसों की बात, कल की बात, और आज भी यहाँ पर पंद्रह मिनट का चार्ट है ये। तो ये वही ट्रेंड लाइन है जो डेली चार्ट के ऊपर थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेंड लाइन की भी जो है कितनी यूजफुल रह सकती है। यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पर अभी सपोर्ट ले रहा है। आज के दिन भी सवेरे पहले ही पंद्रह मिनट के कैंडल के ऊपर बिल्कुल इस ट्रेंड लाइन के आसपास सपोर्ट लिया, अभी भी इसी लेवल के आसपास ये खड़ा हुआ है, यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। ऊपर ब्रेकआउट देने की कोशिश की, लेकिन ये अब अगर आप देखेंगे अच्छा खासा वॉल्यूम था सवेरे आधे घंटे के अंदर अंदर, लेकिन फिर जो है अभी ये वॉल्यूम घट गया है, फॉलो बाइंग नहीं आ पा रही है। तो अगर कुछ और लेवल मतलब कि एक वॉल्यूम और देखने को मिले और ये इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दे तो अच्छा रह सकता है। अभी ये बिल्कुल मेक और ब्रेक लेवल के आसपास ऐसा लग रहा है, एकदम से ट्रेंड लाइन जो है वो सिकुड़ गई है। इसीलिए कल हमने चर्चा की थी कि ये यहाँ पर कुछ बड़ा हो सकता है, ऐसा लग रहा है, या तो ऊपर या तो नीचे। अभी यहाँ पर वीकली चार्ट के ऊपर देखेंगे फाइव और नाइन वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास ये सपोर्ट ले रहा है। पिछले चार पाँच हफ्तों से अगर आप देखेंगे यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया है नाइन वीक का मूविंग एवरेज जो है उसके आसपास, और ये फाइव वीक के मूविंग एवरेज के ऊपर भी निकलने की कोशिश हो रही है, लेकिन वहाँ पर भी ये टिक नहीं पा रहा है अभी फिलहाल की अभी बात करें तो। साथ साथ अगर इसके बड़े रजिस्टेंस की बात करें, शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये पचास और दो सौ वीक का मूविंग एवरेज ये अभी जो है इसके लिए रजिस्टेंस बना हुआ है। पहले तो ये फिफ्टी वीक का मूविंग एवरेज जो कि एक हज़ार साठ के आसपास है, उसके बाद ये दो सौ वीक का मूविंग एवरेज। मेरी नज़र इसके ऊपर ही है, मतलब कि अगर ये मुझे ऐसा लग रहा है कि 200 वीक के मूविंग एवरेज के ऊपर शुक्रवार तक अगर ये क्लोजिंग दे दे तो इसके लिए अच्छा रह सकता है, ऐसा लग रहा है। फिर इसके अंदर जो है तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। वीकली चार्ट है ये। अब इसके डेली चार्ट के ऊपर भी इन दोनों ही मूविंग एवरेज को लगाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 200 दिनों का मूविंग एवरेज पिछले काफ़ी दिनों से यहाँ से लेकर यहाँ तक इसी लेवल के आसपास स्ट्रगलिंग चल रही है, वहाँ पर अभी भी ये सपोर्ट ले रहा है। और वॉल्यूम भी अभी पिछले दिनों में यहाँ पर और यहाँ पर देखें तो अच्छा खासा यहाँ पर थोड़ा सा, यहाँ पर अगर आप देखें कि पिछले दिनों के मुकाबले तो वॉल्यूम जो है अच्छा खासा यहाँ पर रहा, अच्छा एक्यूमुलेशन हो रहा है कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है यहाँ पर। तो एक तेज़ी की पॉसिबिलिटी तो इसके अंदर लग रही है, लेकिन अगर कुछ ये लेवल्स को पार कर देता अब अच्छा रह सकता है। साथ साथ इन दोनों ही मूविंग एवरेज का बीच का फासला आप देख सकते हैं, आज भी थोड़ा सा कम हुआ है, अब ये तीस से भी ज़्यादा, तीस से कम हो चुका है। तो अगर कुछ तेज़ी आ जाती है तो जो है ये 50 डेज़ का मूविंग एवरेज और तेज़ी से ये ऊपर आ सकता है, और फिर ये अगर 200 दिनों के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर दे तो फिर एक गोल्डन क्रॉसओवर हो सकता है, उसके बाद जो है तेज़ी आने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। यहाँ पर हम आगे देखें डेली चार्ट के ऊपर 21 दिन का मूविंग एवरेज, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल, ये भी एक जो है अच्छा खासा दिख रहा है। आज भी जो है इसके ऊपर नहीं जा पा रहा है, उसके ऊपर गया लेकिन वापस से नीचे आया, एक हज़ार और तीस के आसपास का हाई बनाया। साथ साथ आप सपोर्ट और जो रजिस्टेंस होते हैं, आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स, ये जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। कल भी हमने चर्चा की थी कि नीचे में एक तो ये हज़ार रुपये के आसपास का जोन, ऊपर में एक हज़ार और तीस के आसपास का जोन, बिल्कुल एक हज़ार तीस के आसपास आज इसने जो है रजिस्टेंस फेस किया, हज़ार रुपये के आसपास सपोर्ट लिया है। और 980 से अभी भी हज़ार रुपये का जो जोन है, ये बीस रुपये की रेंज, ये अभी भी ऐसा लग रहा है कि मेक और ब्रेक लेवल हो सकता है इसके लिए। काफ़ी अभी ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना हुआ है, शॉर्ट टर्म की यहाँ पर बात हो रही है। आगे देखें बोलिंजर बैंक को, तो यहाँ पर बोलिंजर बैंक की जो है नीचे और ऊपर एक काफ़ी जो है सिकुड़ गया है। अभी इसकी जो अगर रेंज देखें शॉर्ट टर्म की, तो यहाँ पर ये जो है ऊपरी लाइन और ये निचली लाइन हो सकती है, मिडिल लाइन के आसपास अभी इसका प्राइस काम कर रहा है, तो बिल्कुल बीच में खड़ा है। और आगे हम देखें एमएसीडी को, तो यहाँ पर भी अगर देखेंगे कि हल्की सी स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश हो रही है। पिछले दो दिनों में ये रेड कलर के बार्स बने थे, आज जो है ये गुलाबी कलर का बार बना है। अगर जैसे कि हमने चर्चा की, एटलीस्ट मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये 1015 से 1020 को भी अगर इसके ऊपर भी क्लोजिंग दे दे तो भी जो है एक मतलब कि स्ट्रेंथ थोड़ी सी ऐसा लग रहा है कि वापस आ सकती है, अगर ये 21 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दे वहाँ पर टिके तो। और आगे देखें अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस, अभी आज के दिन जैसे कि ये अभी कैंडल बनी है, ऊपर में ये टिक नहीं पाया, दोपहर के बाद अगर हल्की सी भी जैसे कि हमने देखा पंद्रह एक, एक हज़ार और पंद्रह से बीस के ऊपर आसपास अगर ये क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर, क्योंकि फिर जो है फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज के भी ऊपर निकल सकता है और इक्कीस दिन के मूविंग एवरेज के भी ऊपर निकल सकता है।
स्ट्रेंथ वापस आ सकती है। फिलहाल जो है अब इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देखें तो यहाँ पर जो सपोर्ट दिख रहा है एक हज़ार के आसपास नज़दीकी, उसके बाद देखें तो नौ सौ अस्सी का जोन, उसके नीचे देखें तो नौ सौ पचास का जोन। फिलहाल हम यहीं पर हम इसी लेवल के आसपास बात करेंगे क्योंकि शॉर्ट टर्म की हम बात कर रहे हैं। रजिस्टेंस जैसे कि हमने चर्चा की एकदम से नज़दीकी रजिस्टेंस एक हज़ार पंद्रह, उसके बाद देखें तो एक हज़ार तीस और उसके बाद देखें तो एक हज़ार और साठ से ग्यारह सौ रुपये का लेवल, ग्यारह सौ को क्रॉस करें तब इसके अंदर जो है एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। और शाम को इसके ऊपर हम डिटेल में चर्चा करेंगे, ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा क्योंकि ट्रेंड लाइन का जो है ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन इसके अंदर हो सकता है, ऐसा लग रहा है। और क्या ये एक हज़ार पंद्रह से एक हज़ार बीस के आसपास या फिर इसके ऊपर ये क्लोजिंग देता है या नहीं, ये देखना बनता है। और वॉल्यूम के ऊपर भी हमारी नज़र रहेगी, शाम को डिटेल के डिटेल में हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो इसके ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर हम एनालिसिस भी करते हैं, साथ साथ हमारे दूसरे वीडियोस भी जरूर देखें, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। और आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.